Hello friends, welcome back to this channel lakshyatakaapkesath। स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए हुए, बिना फालतू के बात किए हुए। आज का जो हमारा प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो किस पेपर का है, वो है Environment का, यानी कि पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का। तो इसमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं आए हुए हैं, 2013 से लेकर के 2021 तक में जो भी पेपर हुए हैं अभी तक, जितनी भी बार हुए वो सारे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें अबाउट मुझे लग रहा है कि 60 प्लस क्वेश्चंस हैं जिसको हम लोग इस यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छे से उसको कवर करेंगे और चीज़ों को थोड़ा क्या कहते हैं डिस्क्राइब भी करेंगे, ताकि अगर उससे संबंधित क्वेश्चन थोड़ा हट करके भी आ जाए उससे तो भी हम लोग सॉल्व कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बस या क्या करिएगा आप लोग लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि लास्ट देखते देखते आप भूल जाते हैं। तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलें जब आप लेक्चर देख ही रहे हैं और हमारे चैनल पर बने हुए हैं तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, शेयर करिए और जो भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब भी करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट हम लोग और देख लेते हैं। तो चलिए देख सकते हैं आप लोग पर्यावरण पारिस्थितिकी है। तो इसका जो पहला है क्वेश्चन है, एक पुस्तक है अपनी पुस्तक जिसका नाम है इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल geography. तो ये किसकी बुक है? तो पहले तो मैं एक यहाँ पे ब्रश ले ले रही हूँ, ठीक है, ताकि मैं उसको हाईलाइट कर सकूँ। तो एक पुस्तक है जिनका जिसका नाम है इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल geography. इसमें ये किसकी है? जे ई स्पेंसर एवं डब्ल्यू एल थॉमस। तो इन्होंने अपनी पुस्तक में विश्व को कितने सांस्कृतिक विश्व में विभाजित किया है? तो कितने में किया गया है? ये 2016 का क्वेश्चन है। तो आपका है ऑप्शन 9, 10, 11, 12। तो कितने में इसको किया है, डिवाइड किया है? तो इलेवन, 11 सांस्कृतिक विश्व में इसको विभाजित किया है, 11 सांस्कृतिक क्षेत्रों में इसको विभाजित किया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं। भारत में पर्यावरण संरक्षण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पीसीएस के दृष्टिकोण से भी और आरओ ARO जो भी आपके एग्जाम आने वाले हैं सारे में ये इंपॉर्टेंट है। भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? 1986 में, ठीक है, 1986 में ये पारित हुआ था और ये पूरे भारत में लागू है। आगे चलते हैं, यहाँ पे कथन और कारण दिया गया है। इसमें हमें बताना है कई कथन कारण दोनों सही है, दोनों एक दूसरे की व्याख्या कर रहे हैं या एक सही है गलत है, ऐसे आपको बताना है। तो चलिए पहला देखते हैं रीज़न जो है, सॉरी जो स्टेटमेंट है, कथन है कि जीवमंडल एक खुला, यानी खुला कोई संस्कृत में कहते हैं विवृत, यानी शुद्ध हिंदी कह सकते हैं विवृत, ठीक है। जीवमंडल में खुला यानी विवृत तंत्र का उदाहरण है। ओके, कारण क्या है इसका? जीवमंडल में पदार्थ के प्रारंभिक निवेश के बाद पुनः नए पदार्थों का निवेश नहीं हो सकता है, परंतु ऊर्जा के निवेश एवं बहिर्गमन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। अब थोड़ा सा आप लॉजिक लगाओ, क्या सही है क्या नहीं सही है, ठीक है, बताइए। यहाँ पे ये 2017 का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आपको स्टेटमेंट पढ़कर ही क्लियर हो जाना चाहिए कि जीवमंडल में पदार्थ के प्रारंभिक निवेश के बाद पुनः नए पदार्थों का निवेश नहीं हो सकता, ऐसा लिखा हुआ है।
हाँ, परंतु ऊर्जा के निवेश एवं बहिर्गमन कोई प्रबंध नहीं। तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है, रीजन रॉन्ग है, कथन सही है, यानी पहला सही है और आपका दूसरा गलत है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, यह खुला तंत्र है, ओपन सिस्टम है, क्योंकि इसमें पदार्थों का क्या होता है, इनपुट और आउटपुट होता रहता है, और यहाँ पे बोला इनपुट नहीं होता है, पदार्थों का निवेश और बहिर्गमन होता रहता है। ठीक है, पारिस्थितिकी तंत्र से जो न्यूट्रिशेंट होते हैं, न्यूट्रिएंट होते हैं, पोषक होते हैं, वो कभी समाप्त नहीं होते, ये बार बार पुनः चक्रित होते रहते हैं और अनंत काल तक, लंबे समय तक, काफ़ी टाइम तक ये चलते रहते हैं। और किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है, एक दिशीय होता है। ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट लाइन मैं बोली हूँ कि किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है, एक दिशीय होता है। और ऊर्जा का लगभग टेन परसेंट नियम, किसके नियम के अनुसार, लिंडेमान के दस परसेंट नियम के अनुसार दस प्रतिशत भाग ही एक पोषण स्तर से अगले पोषण स्तर में स्थानांतरित होता है। ठीक है, तो जो पारिस्थितिकी तंत्र हमारा जो इकोसिस्टम है उसमें ऊर्जा का निवेश तथा जो आउटपुट है, बहिर्गमन है, वो चलता रहता है। ओके, आगे चलते हैं। पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। जीव वातावरण, मनुष्य वन, मृदा जल, पति और पत्नी। तो किसका है, जीव और वातावरण के। ठीक है, पति पत्नी का तो कटी कर दीजिए, जीव और वातावरण। ठीक है, जीव समुदाय और उनके वातावरण के मध्य क्या है, पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। पारिस्थितिकी पदचाप के माप की, यहाँ पे माप होगा, इरेज हो गया। पारिस्थितिकी पदचाप के माप की इकाई क्या है, तो क्या हो जाएगा इसका, क्या हो जाएगा आंसर, भूमंडलीय हेक्टेयर। ठीक है, इसकी जो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट के माप की इकाई है वो क्या है, भूमंडलीय हेक्टेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिक तंत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ऑप्शन आपके सामने है, सर्वाधिक बृहद पूछ रहा है, मतलब ऐसा कौन सा जो जिसमें सभी ऐड हो जाते हैं, सभी शामिल हो जाते हैं, तो वो है जैवमंडल। ठीक है, जो बायोस्फीयर है, जैवमंडल है, एक पृथ्वी की सबसे बृहद पारिस्थितिकी तंत्र है। जैवमंडल जो है एक क्या है, बेसिक ग्लोबल सिस्टम होता है, जिसके जो जैविक यानी जो बायोटिक होते हैं, जैविक होते हैं और अबायोटिक और जो अजैविक होते हैं, जिसमें बायोटिक और अबायोटिक दोनों संगठक होते हैं। ठीक है, इसमें जैवमंडल में आगे चलते हैं। पारितंत्रों की घटती उत्पादकता के क्रम में उनका निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? ये आपका 2021 का क्वेश्चन है कि आपको क्या करना है, कि क्या बताना है कि घटती उत्पादकता के क्रम में अनुक्रम, घटते क्रम में बताना है। ठीक है, उनका तो मैंग्रोव, मैंग्रोव के बाद क्या हो जाएगा, मैंग्रोव के बाद घास स्थल, यानी आप इसको ले सकते हो मैंग्रोव, फिर उसके बाद घास, फिर झील, फिर महासागर। ठीक है, घटते क्रम में, घटती उत्पादकता के संदर्भ में।
यानी घटते से लेकर के आपको लेके चलना, यानी सबसे कम मैंग्रोव में, फिर घास स्थल में, फिर झील में, और सबसे ज़्यादा जो होगा वो कहाँ होगा? महासागर में। तो इस तरीके से ये आपका क्रमशः सही है। निम्नलिखित में कौन एक स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र का उपभाग नहीं? स्थल पूछा है, स्थल ध्यान देना है क्वेश्चन, कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे होगा। स्थलीय पूछा है तो पर्वत स्थल है, सागरीय पता नहीं, निम्न स्थलीय, अर्धशुष्क। और फटाफट बताइए क्या होगा? सागर ही तो है जो स्थल, स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र का उपभाग नहीं है, बाकी पर्वत, निम्न स्थल, अर्धशुष्क ये सब क्या है? स्थलीय पारिस्थितिक में आएंगे। ठीक है, जो पारिस्थितिक तंत्र है उसको दो भागों में बांटा गया, एक स्थलीय और एक जलीय। ठीक है, तो जो पर्वत है, निम्न स्थलीय है, अर्धशुष्क पारिस्थितिक तंत्र है, ये सब स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के उपभाग हैं, और सागरीय पारिस्थितिक तंत्र जलीय पारिस्थितिक तंत्र का भाग है। ठीक है, यह तंत्र विश्व के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है। कौन सा? सागर वाला। ठीक, तो और ये सागर वाला जो है ये सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिक तंत्र माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है? ये तो एक छोटा बच्चा भी आंसर इसका लगा देगा। लकड़ी काटना, सामाजिक वानिकी, वनारोपण, वन महोत्सव। तो लकड़ी काटेंगे भैया तो क्या होगा? पारिस्थितिकी संतुलन तो बिगड़ेगा ही। आजकल क्या है, यही किया जा रहा है, हमारे पर्यावरण पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, प्रकृति पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, इसके कारण कैसा है, पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ रहा है। दिल्ली में देख लीजिए, रोज़ एक नई नई न्यूज़ निकल रही है। ठीक है, कितने लोग बीमारी से ग्रस्त हो रहे हैं इसी के कारण। क्यों? क्योंकि हमारा जो पारिस्थितिकी संतुलन है वो बिगड़ रहा है। आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल होता है कार्बोहाइड्रेट, बायोमास, कार्बन, सौर ऊर्जा। 2016 का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जो प्रेरक बल होता है वो है हमारा सौर ऊर्जा, सोलर एनर्जी, क्योंकि ये ऊर्जा का क्या है, प्राथमिक स्रोत है। ये ऊर्जा का क्या है, प्राथमिक स्रोत है, ये कभी नष्ट नहीं होगा। आगे चलते हैं। जैविक और अजैविक संघटक के मध्य बिचौलियों का कार्य कौन करता है? बायोटिक और बायोटिक जो है, जैविक और अजैविक संघटक जो है उनके मध्य मेडिटेटर यानी बिचौलिए का कार्य करते हैं कौन? परजीवी, वियोजक, उत्पादक या उपभोक्ता। कौन करता है? ये उत्पादक करते हैं। जो जैविक और अजैविक संघटक के मध्य बिचौलिए का कार्य कौन करता है? उत्पादक करते हैं। मतलब उत्पादक किसे कहते हैं? उत्पादक किसे कहेंगे? किसे कहेंगे? तो जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, मतलब वे, वे पौधे, वे पौधे वे पौधे जो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं, वो क्या कहलाते हैं? उत्पादक कहलाते हैं। और ये क्या करते हैं? उत्पादक ही क्या करते हैं? बायोटिक और अबायोटिक के मध्य बिचौलिए का कार्य, इंटरमेडिटेरियर, इंटरमेडिटेटर, इंटरमीडियरीज का कार्य करते हैं, मेडिटेटर का कार्य करते हैं। क्योंकि एक तरफ जहाँ ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन खुद बना रहे हैं, ठीक है, खुद बनाते हैं तथा मृदा से खनिज व पोषक तत्व प्राप्त करते हैं, वहीं दूसरी ओर ये क्या करते हैं? उपभोक्ता, ठीक है, के लिए प्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष रूप से भोजन के स्रोत के रूप में क्या होते हैं? विद्यमान रहते हैं। आगे चलते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या विचार करना? स्वपोषी, स्वपोषण स्तर पर उत्पादन को प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है। द्वितीयक उत्पादकता का संदर्भ परपोषी स्तर के उत्पादन से होता है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट एकदम राइट है, बहुत ही सही लिखा है, ठीक है। जैसा कि अभी मैंने बताया कि जो हमारा इकोसिस्टम होता है, जो हमारा पारिस्थितिकी तंत्र होता है, उसमें जैविक संगठक को दो भागों में बांटते हैं। एक तो मैंने पहले बताया था दो भागों में, एक जैविक और अजैविक, और जैविक को भी, बायोटिक को भी दो भागों में बांटा जाता है। एक होता है स्वपोषी और एक होता है परपोषी। एक होता है स्वपोषी, एक होता है परपोषी। तो जो स्वपोषी होते हैं वे प्रकाश संश्लेषण और रसायन संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, ठीक है। और ये जो स्वयं बनाते हैं इन्हीं को प्राथमिक पोषक या उत्पादक कहते हैं। क्लियर। और वहीं परपोषी जो होते हैं वो प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक उपभोक्ता इसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। प्राथमिक, द्वितीयक या तृतीयक उपभोक्ता आते हैं। उपभोक्ता परपोषी जंतु होते हैं जो स्वपोषी द्वारा अपना भोज, स्वपोषी द्वारा जैविक तत्वों से अपना आहार ग्रहण करते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट राइट है। एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में स्थानांतरण के बाद, अब जब एक मतलब ये स्तर है, अब यहाँ से अगर ये जा रहा है, ठीक है, तो बढ़ेगी कि घटेगी कि स्थिर रहेगी या बढ़ सकती है घट सकती है? ऑब्वियसली बात है कि घटेगी। तो जैसा मैंने भी बताया था दस परसेंट का लिंडे मान, तो ये दस परसेंट ऊपर क्या करती है, देती रहती है। तो इस तरीके से जब आगे बढ़ेगी तो ये क्या हो जाएगी, घटती है। क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो घटती है। तो इस तरीके से शीर्ष जो पोषण स्तर के मांसाहारियों को सबसे कम ऊर्जा की प्राप्ति होती है। आगे चलते हैं, नीचे कथन दिया गया है और कारण दिया गया है, तो देख लेते हैं कथन कारण में क्या सही है। पारिस्थितिकी के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं है। कारण क्या है कि निर्भर नहीं है? मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावित होता है, ये तो बात सही है, लेकिन ये क्या विविध अवयव एक दूसरे पर निर्भर नहीं, अगर निर्भर नहीं होते, डिपेंड नहीं होते तो, तो कैसे काम चलता, ठीक है। तो एक दूसरे पर ये डिपेंड है, ऐसा नहीं है कि निर्भर नहीं है। और ये तो एकदम सही कि मानव क्रियाओं से वातावरण क्या है, प्रभावित हो रहा है। तो ये जो अवयव हैं वो आपस में एक दूसरे पर डिपेंड हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। इस तरीके से यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा, ए गलत है, आर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता को परिभाषित किया जाता है, कैसे परिभाषित करेंगे? किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी, किसी पर्यावरण में रोजाना और मौसमी परिवर्तन, कट कर दीजिए। एक प्रजाति की दूसरी प्रजाति से भिन्नता, कट कर दीजिए। भौतिक घटकों का किसी पर्यावरण पर प्रभाव, तो इसमें जो लॉजिक है वो इसी स्टेटमेंट पर है, किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी जो है वो जैव विविधता कहलाती है। ठीक है, पर्यावरण में जो जातियाँ होती हैं, पर्यावरण में जो जातियाँ होती हैं वो कई समुदायों में संगठित रहती हैं और ये समुदाय एक पारितंत्र में पाए जाते हैं। ठीक है, और इसी के आधार पर जैव विविधता का मापन किया जाता है। जैव विविधता जो है वो अल्फा, बीटा, गामा नामक श्रेणी में बांटी जाती है और यह संकल्पना किसने किया था? विटकर द्वारा सबसे पहले। किसके द्वारा? विटकर, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, विटकर द्वारा 1960 में प्रस्तुत की गई थी। ठीक है, सबसे पहले। आगे चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय जैविक प्राधिकरण स्थापित किया गया था, कब स्थापित किया गया था और कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था 2003 चेन्नई में। ठीक है, क्या हुआ था कि जैव विविधता अधिनियम आया था 2002, तो इसी को, इसी के जो प्रावधान थे, प्रोविजंस थे, उनको कार्यान्वित करने के उद्देश्य से क्या हुआ था, जो भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण है उसको, इसकी स्थापना 2003 में की गई थी, जिसका हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। गाइस, जिसने अभी तक लाइक नहीं किया प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा लेक्चर को। आगे चलते हैं। कौन एक यूनेस्को द्वारा प्रमाणित भारत की बृहत्तम जैवमंडलीय निधि है? कौन सी है? फटाफट बताइए कौन सी है। बहुत ही आसान है ये, क्षेत्रफल की दृष्टि से। वो है क्या? मन्नार की खाड़ी। क्या है? मन्नार की खाड़ी। अगर ये पूछ ले क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत की पूछा है तो मन्नार की खाड़ी, लेकिन अगर पूछ ले भारत के सभी बायोस्फीयर रिजर्वों में, तो ये क्षेत्रफल की दृष्टि से क्या हो जाएगा? सेकंड हो जाएगा। ठीक है, सबसे बड़ा अगर पूछा जाए तो कच्छ का रन, जो कि गुजरात का है। ठीक है, भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जैवमंडलीय निधि पूछा जाए तो कच्छ का रन गुजरात का होगा और सेकंड मन्नार की खाड़ी। लेकिन यहाँ पे क्या बोला है, कौन एक यूनेस्को द्वारा प्रमाणित क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत की बृहत्तम जैवमंडलीय निधि है, तो वो क्या हो जाएगा, और ऑप्शन में है भी नहीं। ठीक है, तो मन्नार की खाड़ी सेकंड ऑप्शन ये हो जाएगा, मन्नार की खाड़ी ऑप्शन नहीं है इसलिए। आगे चलते हैं। भारत सरकार ने नॉर्वे सरकार, एक मिनट, नॉर्वे सरकार के साथ मिलकर एक जैव विविधता नीति एवं कानून के केंद्र की स्थापना की है। भारत सरकार ने नॉर्वे सरकार के साथ मिलकर एक जैव विविधता नीति कानून के केंद्र की स्थापना की है। कहाँ पर? तो की है चेन्नई में की है। ठीक है, ये की है। आगे चलते हैं।
भारत में निम्नलिखित में किसे एक जैव विविधता हॉटस्पॉट माना जाता है? किसे माना जाता है? अरावली को, पश्चिमी घाट को, पूर्वी घाट को, सिंधु गंगा। तो पश्चिमी घाट को, पूर्वी हिमालय होता तो उसको माना जाता है, ठीक है। और यहाँ पे पूर्वी हिमालय नहीं बल्कि पूर्वी घाट है, तो इसलिए ये नहीं होगा, क्या हो जाएगा? पश्चिमी घाट हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन हर बार एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछ लेता है, पीसीएस में भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो ये कौन सा हो जाएगा? पश्चिमी घाट हो जाएगा। अगर हम बात करें हॉट स्पॉट की, थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करते हैं, आगे चलते हैं, रुक जाइए, यहाँ ले ले रही हूँ। अगर हम हॉट स्पॉट की बात करें, हॉट स्पॉट हॉट स्पॉट की बात करें, ठीक है, तो इसका प्रयोग सबसे पहले नॉर्मन नॉर्मन मॉयर्स ने किया था। हॉट स्पॉट शब्द का सबसे पहले प्रयोग नॉर्मन मॉयर्स ने किया था, कब? 1988 में किया था, ठीक है। हॉट स्पॉट किसे कहते हैं? तो एक ऐसे स्थान को कहा जाता है जहाँ पर जो जातियाँ होती हैं उनकी पर्याप्तता हो और स्थानीय जातियों की अधिकता हो, ठीक है, समझ में आ गया होगा, जातियों की पर्याप्तता और स्थानीय जातियों की अधिकता हो, लेकिन साथ ही इन जातियों के अस्तित्व पर क्या है, निरंतर संकट बना हुआ है, ठीक है। तो इसलिए, और ऐसे कौन-कौन से हैं? एक तो मैंने बताया था पूर्वी हिमालय, ठीक है, एक मैंने बताया पश्चिमी घाट, ठीक, एक मैंने बताया म्यांमार भारत सीमा, म्यांमार भारत सीमा एंड क्या है, सुंडालैंड, सुंडालैंड को हॉटस्पॉट माना जाता है। और ये जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह, म्यांमार भारत सीमा वाले क्षेत्र तथा सुंडालैंड का भाग है। तो कोई भी ऑप्शन में रहे आप टिक लगा दोगे इतना। भारत के प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना को कब लागू किया गया था? कब लागू किया गया था इसको? 2008 में लागू किया गया था। भारत के प्रथम जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना को 2008 में लागू किया गया था। क्या हुआ था, भारत सरकार के द्वारा 30 जून 2008 को ये जो आ, आ, क्या कहते हैं इसको, जलवायु परिवर्तन पर जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना जारी की गई थी। कब? 30 जून 2008 को राष्ट्रीय कार्य जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना, जिसको कहते हैं N A P C C, को लागू किया गया था। इसके अंतर्गत आठ दो हज़ार आठ को लागू किया गया था और इसके अंतर्गत आठ राष्ट्रीय मिशन शामिल हैं। वो आठ कौन-कौन से हैं? एक तो राष्ट्रीय सौर मिशन है, दूसरा है राष्ट्रीय ऊर्जा दक्षता में वृद्धि के लिए मिशन है, थर्ड आपका सतत आवास पर राष्ट्रीय मिशन है, चतुर्थ आपका राष्ट्रीय जल मिशन है, आपका नेक्स्ट हिमालय का पारिस्थितिकी तंत्र बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन है, राष्ट्रीय ग्रीन इंडिया मिशन है, जलवायु परिवर्तन के लिए रणनीतिक ज्ञान संबंधी राष्ट्रीय मिशन है, एंड लास्ट आपका सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन है, जो कि तेईस जून 2008 में स्टार्ट किया गया था प्रधानमंत्री के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सीडीएम के लिए सत्य नहीं है? सीडीएम के लिए कौन सा सत्य नहीं है? सीडीएम का मतलब होता है क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म। सीडीएम का फुल फॉर्म है क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म।
तो क्या सही नहीं है देखना है। यह हरित गृह गैस के उत्सर्जन को नियंत्रित करता है, यह ग्लोबल तापीकरण को कम करता है, क्योटो प्रोटोकॉल ने इसके सतत विकास के आकलन के लिए सुझाव दिया है, यह विकसित देशों को विकासशील देशों की परियोजनाओं में पूंजी लगाने का निषेध करता है। निषेध नहीं करता है भैया, निषेध करता है जो लिखा है ये गलत है, तो डी ऑप्शन गलत है, बाकी आपका तीनों स्टेटमेंट सही है। इसमें क्या है, विकसित देश विकासशील देशों में कार्बन उत्सर्जन कम करने वाली परियोजनाओं में पूंजी लगाकर क्या करते हैं, कार्बन क्रेडिट प्राप्त कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, इसको मैंने ले लिया है। देखिए नवंबर 2022 की स्थिति के अनुसार भारत में कुल कितने प्रोजेक्ट टाइगर, कितने संरक्षित प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, 53। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी, 1973 में, ठीक है। तो वो 53 कौन कौन से हैं देख लेते हैं। ये देख लेते हैं कि कौन सा टाइगर रिजर्व कहाँ है। तो बांदीपुर कर्नाटक में है, कार्बेट उत्तराखंड, अमनगढ़ उत्तर प्रदेश। तो यूपी में अगर पूछ ले तो यूपी में 4 हैं, अभी काउंट कर लीजिएगा यूपी का, अब साथ ही पढ़ते चलिए। देखिए यूपी का पहला मिल गया अमनगढ़, कान्हा मध्य प्रदेश, मानस असम, मेलघाट, मेलघाट कहाँ का है, महाराष्ट्र, मेलघाट टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र, पलामू झारखंड, रणथंभौर राजस्थान, सिमलीपाल ओडिशा, सुंदरबन पश्चिम बंगाल, पेरियार केरल, सरिस्का राजस्थान। आगे चलते हैं, बुक्सा पश्चिम बंगाल, इंद्रावती छत्तीसगढ़, नामदफा अरुणाचल, दुधवा उत्तर प्रदेश। दो मिल गया, एक अमनगढ़, अमनगढ़, दूसरा दुधवा, ठीक है, दो हो गया। फिर है कालकांड, कालकाड मुंडनथुरई तमिलनाडु, वाल्मीकि बिहार, बिहार का एक ही है वाल्मीकि बिहार। पेंच कहाँ का है, मध्य प्रदेश, पेंच मध्य प्रदेश, ठीक है। आगे चलते हैं, तडोबा अंधो अंधारी महाराष्ट्र, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश, पन्ना मध्य प्रदेश, दंपा मिजोरम, भद्रा कर्नाटक, पेंच महाराष्ट्र। पेंच ऐसा टाइगर रिजर्व है जो दोनों राज्यों की सीमा पर है, इसीलिए महाराष्ट्र मध्य प्रदेश दोनों में से जो ऑप्शन में हो एक, मतलब दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन होगा, इन केस दोनों ऑप्शन है तो आयोग इसको कैंसिल भी कर सकता है, लेकिन ये दोनों राज्यों में, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना है। पक्के अरुणाचल प्रदेश, नामेरी असम, सतपुड़ा मध्य प्रदेश, अन्नामलाई तमिलनाडु, उदंती सीता नदी कहाँ का है, छत्तीसगढ़ का है, सतकोसिया ओडिशा, काजीरंगा असम, अचनकमार जो है ये छत्तीसगढ़, डंडेली अंशी कर्नाटक, संजय डुबरी मध्य प्रदेश, संजय डुबरी मध्य प्रदेश ये भी आता है, मुदुमलाई तमिलनाडु, नागरहोल कर्नाटक, पराम्बिकुलम केरल, सह्याद्री महाराष्ट्र, बिलगिरी रंगनाथ टेम्पल ये भी ध्यान रखिएगा कर्नाटक, कावल तेलंगाना इंपॉर्टेंट है, कावल तेलंगाना, सत्यमंगलम तमिलनाडु, मुकुंदरा हिल्स राजस्थान, नवगांव नागजीरा महाराष्ट्र, नागार्जुन आंध्र प्रदेश, अमराबाद तेलंगाना, पीलीभीत उत्तर प्रदेश। तीसरा मिल गया उत्तर प्रदेश, कौन कौन सा, अमनगढ़, दुधवा और पीलीभीत, तीन मिल गया। बोर महाराष्ट्र, बोर कहाँ का है? महाराष्ट्र। राजाजी उत्तराखंड, ओरंग असम, कमलांग अरुणाचल प्रदेश, श्रीविल्ली पुथुर मेघामलाई तमिलनाडु, रामगढ़ विषधारी राजस्थान, रानीपुर उत्तर प्रदेश। तो चार मिल गए, अमनगढ़, दुधवा, रानीपुर और एक क्या मिला? पीलीभीत। ये चार यूपी के हैं। तो तिरपन टाइगर रिजर्व हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। कौन एक हरित गृह गैस नहीं है? ऑक्सीजन, सीओ टू, क्लोरोफ्लोरोकार्बन और मीथेन। तो कौन सा हरित गृह गैस नहीं है? तो ऑक्सीजन जो है ये हरित गृह गैस नहीं है। हरित गृह गैस क्या करता है? वायुमंडल में उपस्थित वे गैसें हैं जो तापीय और रक्त विकिरण की सीमा के अंतर्गत विकिरणों का क्या करती हैं? अवशोषण करती हैं, उनका उत्सर्जन करती हैं। तो इस तरीके से जो ग्रीन गैस मतलब हरित गृह गैस है वायुमंडल में पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस, वो है जलवाष्प। मैं लिख दे रही हूँ, याद कर लीजिए, जलवाष्प, सी ओ टू, मीथेन, ठीक है, जलवाष्प, C O two, methane, nitrous oxide है, नाइट्रस ऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आगे चलते हैं। भूमंडलीय उष्णता यानी ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या होता है? सार्वभौमिक संपर्क बेहतर हो गए, हिमनदी द्रवीभूत होने लगी, समय से पूर्व आम में बौर आने लगा, स्वास्थ्य पर कुप्रभाव पड़ा। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? पहला, अब इससे बेहतर तो हो नहीं जाएगा, दो तीन चार ऑप्शन हो जाएगा, एकदम सीधा सीधा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस देश ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने हेतु 2019 में कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की थी? तो कौन किया था ये? सिंगापुर ने किया था, दो हज़ार अट्ठारह में इन्होंने किया था। तो करंट का क्वेश्चन था जो कि पूछ लिया था। कौन सी गैस ओजोन परत के ह्रास के लिए उत्तरदायी है? तो अभी आपने पढ़ा है, क्या हो जाएगा? सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है ये क्या करती है? ओजोन परत के ह्रास के लिए क्या है? ये उत्तरदायी है। ठीक है, अगर हम बात करें ओजोन परत की, तो ओजोन परत, थोड़ा नीचे चलते हैं एक मिनट, जो ओजोन परत है वो समताप मंडल, जिसको इंग्लिश में कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है, तो समताप मंडल का जो निचला हिस्सा है, समताप मंडल के निचले हिस्से से पृथ्वी से लगभग 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है ओजोन परत। स्ट्रेटोस्फीयर के निचले मंडल में पृथ्वी से लगभग 15 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर, ठीक है, और ओजोन परत के रूप में संकेंद्रण लगभग 15 से 35 किलोमीटर तक ही है। यह परत क्या करती है? सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से क्या करती है? रोकती है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है ये मानव के निर-, मानव द्वारा निर्मित गैसीय व कैसे द्रवीय पदार्थ हैं, जो रेफ्रिजरेटर और जो ये वातानुकूलित यंत्र होते हैं जैसे एसी में, तो शीतकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन जैविक जीवन के लिए परम आवश्यक है।
ओजोन परत पृथ्वी को उच्च ऊर्जा विकिरण से संरक्षित रखती है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट आपके सही हैं और व्याख्या भी कर रहा है। आगे चलते हैं, वन और वन्य जीव निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है? अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया या फिर दक्षिण अमेरिका। कहाँ पर है? तो ये जो है आपका एशिया, एशिया में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का क्या है, विस्तार ज़्यादा है। ये जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन होते हैं इनको मानसूनी वन भी कहते हैं, पर्णपाती वनों को मानसूनी वन भी कहते हैं। और ये भारत, म्यांमार, थाईलैंड, दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में पाए जाते हैं। इन, इन ये जो वृक्ष होते हैं ये चौड़ी पत्ती वाले होते हैं, यानी वर्ष में एक बार पत्तियां गिराने वाले होते हैं। किस प्रकार के वनों में अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है? तो किस प्रकार के वनों में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। ये जो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है इसमें पादपों की यानी प्लांट्स की सर्वाधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। ठीक है, इसमें वर्ष भर उच्च वर्षा तापमान रहता है यहाँ पर, इसीलिए यहाँ पे कई तरह के पेड़ पौधे होते हैं जो एक बार पत्तियाँ गिराते हैं लेकिन कुछ क्या है हरे भरे रहते हैं। कौन सा मैंग्रोव क्षेत्र गोदावरी नदी के डेल्टा पर अवस्थित है? कौन सा मैंग्रोव क्षेत्र गोदावरी नदी के डेल्टा पर स्थित है? तो कौन सा है? कोरिंगा। ये 2021 का क्वेश्चन है। तो कोरिंगा मैंग्रोव क्षेत्र जो है ये गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। कौन सा? कोरिंगा। और ये आंध्र प्रदेश में काकीनाडा के समीप स्थित है। ठीक है, और जो पश्चिम बंगाल का सुंदरबन डेल्टा है उसके बाद देश का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव वन क्षेत्र कौन सा है? यही कोरिंगा है। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार कौन सा वन का संवर्ग नहीं है? तो कौन सा नहीं है? राष्ट्रीय वन, संरक्षित वन, ग्राम वन, राष्ट्रीय उद्यान। तो जो राष्ट्रीय उद्यान है ये आपका क्या है, इसके अनुसार वन का संवर्ग नहीं है। इसमें संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन, वृक्ष भूमि ये सब आते हैं। भारतीय वन सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है? अगर हम प्रतिशत की दृष्टि से बात करें, भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत, थोड़ा सा हम लोग भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट I S F R दो हज़ार इक्कीस के अनुसार देखेंगे। ठीक है, तो उसमें अगर बात करें, अगर पूछ ले कि वनावरण, देश में कुल वनावरण कितना है, तो 21.71% है। ठीक है, अगर वनावरण की बात करें I S F R 2021 के अनुसार इक्कीस दशमलव इकहत्तर है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और कुल वनावरण प्लस वृक्षावरण पूछ ले, वनावरण और वृक्षावरण दोनों पूछ ले तो आप लगाओगे चौबीस दशमलव बासठ। अगर वनावरण खाली पूछे तो इक्कीस इकहत्तर और दोनों की बात करें तो चौबीस बासठ है। लेकिन यहाँ क्या पूछा है कि किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वन क्षेत्र है, तो कौन सा है? मिजोरम है। मिजोरम प्रतिशत जो है वो क्या है? मिजोरम है। लेकिन अगर ये पूछ ले कि तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मिजोरम राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत वनावरण क्षेत्र है। और अगर सेकंड नंबर पे ये चौरासी चौरासी दशमलव तिरपन परसेंट है मिजोरम में, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं। भारत के निम्नलिखित में से कौन नगर वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है? तो कौन सा यहाँ पे नगर की बात किया है, तो वालपराई जो है ये तमिलनाडु में है, यहाँ पर है, तो ये भारत का नगर ऐसा है कि वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है। 2016 में कार्यान्वित नवीन राष्ट्रीय वन सूची डिजाइन के अंतर्गत वन सूची समीक्षा का समय घटाकर कितना कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया फाइव ईयर्स कर दिया गया है। पहले बीस वर्ष था तो बीस से घटा करके पाँच कर दिया गया है। इंडिया स्टेट ऑफ फॉरेस्ट 2017 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना परसेंट वनाच्छादित है? क्या क्वेश्चन कह रहा है? India state of forest I S F R 2017 के अनुसार, ये 2017 के अनुसार बोल रहा है कितना भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत वनाच्छादित है, कितना वनाच्छादित है। तो उस टाइम तो 2017 में पूछा था, लेकिन अब 2021 की रिपोर्ट आ गई है, तो कितना है? इक्कीस इकहत्तर, इक्कीस इकहत्तर परसेंट जो है वनाच्छादित है। कितना है? इक्कीस इकहत्तर परसेंट जो है वनाच्छादित है। 2019 और 2021 दोनों के अनुसार सेम ही होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय जिलों की संख्या सबसे अधिक है? किस राज्य में जनजातीय जिलों की संख्या सबसे अधिक है? तो वो किसमें है? नागालैंड में। नागालैंड में 11, मेघालय में सात, मेघालय में सात, मणिपुर में नौ, मिजोरम में आठ। तो सबसे ज़्यादा नागालैंड में है और उसके बाद मणिपुर में है। Indian state of forest report 2021 के अनुसार कितने राज्य और यूटीज में उनके भौगोलिक क्षेत्र का 33 परसेंट से अधिक क्षेत्रफल वनाच्छादित है? कितने ऐसे हैं? तो कौन से? सेवनटीन, सेवनटीन, सत्रह राज्य और यूटीज का तैंतीस परसेंट से अधिक भौगोलिक क्षेत्र क्या है? वनाच्छादित है। नेक्स्ट चलते हैं, धूपगढ़ चोटी राष्ट्रीय उद्यान में किसमें स्थित है? धूपगढ़ चोटी जो है ये कहाँ है? तो ये है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। धूपगढ़ चोटी जो है ये एमपी की सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा पर्वतमाला का सबसे ऊंचा स्थान है और यह सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत कहाँ है? पंचमढ़ी में स्थित है। आगे चलते हैं, कूट मिलाना है, बहुत आसान है, चलिए फटाफट देख लेते हैं, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सिमलीपाल ओडिशा में है, नोकरेक मेघालय में है, नोकरेक मेघालय में है, दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में है और कोल्ड डेजर्ट जो है ये हिमाचल प्रदेश में है। यानी ए का चार, बी का तीन, सी का पाँच और डी का एक हो जाएगा। आगे चलते हैं। कौन सा अभ्यारण्य सही सुमेलित नहीं है? देख लेते हैं। समसपुर, रायबरेली, नवाबगंज, इलाहाबाद, बखिरा, संत कबीर नगर, सांडी, हरदोई। नवाबगंज हर इलाहाबाद नहीं बल्कि कहाँ है? उन्नाव में है। ठीक है, इस तरीके से ये गलत है। आगे चलते हैं। कौन सा छत्तीसगढ़ में स्थित है? अंशी कर्नाटक में है, बेतला झारखंड में है, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है, गुगामल गुगामल महाराष्ट्र में है। तो इस तरीके से सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट बताना है, सुमेलित करना है। तो इतानकी, बेतला, बेतला भी बताया झारखंड में है, सिरोही मणिपुर में है, इतानकी, इतानकी कहाँ है बताइए? बेतला झारखंड में है, इतानकी नागालैंड में है और गोइंदी तमिलनाडु में है और सिरोही मणिपुर में है। तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर क्या कह रहा है? राष्ट्रीय उद्यानों को सर्वप्रथम में सबसे बाद के कालक्रमानुसार, मतलब सबसे पहले फिर सबसे बाद में, ऐसे कौन कौन सा हुआ, तो ये आपको बताना है। Silent Valley, Kaziranga, Jim Corbett, Kanha. तो सबसे पहले जो हुआ था वो कौन सा हुआ था? वो था जिम कॉर्बेट। कुछ ना पता हो तो पहले आप जिम कॉर्बेट उठा लीजिए। तो दो जहाँ से स्टार्ट हो, देख लीजिए कहाँ से स्टार्ट है, एक ही में स्टार्ट ही है, एक ही में स्टार्ट ही है। टू, पहले जिम कॉर्बेट हो जाएगा, फिर कान्हा हो जाएगा, फिर काजीरंगा, फिर साइलेंट वैली। यानी जिम कॉर्बेट जो है वो हुआ था 1936 में, कान्हा 1955, काजीरंगा 1974, साइलेंट वैली उन्नीस सौ चौरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्यजीव अभ्यारण्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? राष्ट्रीय उद्यानों की सबसे अधिक संख्या एमपी में है, वन्यजीव अभ्यारण्य की सबसे अधिक संख्या अंडमान निकोबार में है। तो कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे गाइस 2021 का क्वेश्चन है, दोनों एकदम सही हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। भारत का ओशनिक नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? ओशनिक नेशनल पार्क जो स्थित है वो है कच्छ, कच्छ की खाड़ी गुजरात में अवस्थित है। आगे चलते हैं। कौन सा बाघ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? अमनगढ़, बांधवगढ़। अभी अमनगढ़ आपने पढ़ा है ना, यूपी में स्थित है। कान्हा, संजय डुबरी और महा ये बांधवगढ़, ये सब क्या है? मध्य प्रदेश में है। भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट एलिफेंट से संबंधित कौन सा कथन गलत है? यह उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था। मानव और हाथी के बीच टकराव की समस्या पर काम करता है। यह केवल जंगली हाथियों के कल्याण पर केंद्रित है। केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना के रूप में आरंभ किया गया। तो यहाँ पे कौन सा कथन गलत है? तो सी ऑप्शन, ये केवल जंगली हाथियों के लिए नहीं बल्कि पालतू हाथियों का कल्याण करने के लिए है। ठीक है, आगे चलते हैं।
जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्षा की, सॉरी, भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? तो कौन सा है ये? जल विद्युत ऊर्जा। जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण ऊर्जा है वो है जल विद्युत ऊर्जा। ठीक है, सबसे ज़्यादा देखा जाए इस प्रेजेंट टाइम में जो 2022 की रिपोर्ट के अनुसार है तो सबसे ज़्यादा जो है सौर ऊर्जा है और उसके बाद जल विद्युत ऊर्जा है, उसके बाद वायु ऊर्जा है, ठीक, फिर परमाणु ऊर्जा। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? प्राथमिक ऊर्जा ज्वारीय शक्ति है, वाणिज्यिक ऊर्जा तेल और गैस है, वाणिज्यिक ऊर्जा तेल और गैस है। तो ये बताइए प्राथमिक ऊर्जा ज्वारीय शक्ति, अभी मैंने बताया था सौर ऊर्जा जो है वो प्राथमिक ऊर्जा है, प्राथमिक ऊर्जा जो है वो सौर ऊर्जा, ये सब है। तो ये ज्वारीय शक्ति के रूप में नहीं है। वाणिज्यिक ऊर्जा तेल और गैस, ये सही है। गैर वाणिज्यिक ऊर्जा जानवरों का गोबर, गैर पारंपरिक सौर ऊर्जा, तो ये सब है। आगे चलते हैं। सौर फीसदी, सौ फीसदी सौर ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला यूटी है वो कौन सा है? वो कौन सा है? दमन और दीव। दीव जो है 26 जनवरी 2020 को दो केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव जो थे वो दादरा और नागर हवेली का विलय कर दादरा नागर हवेली तथा दमन दीव केंद्र शासित प्रदेश कर दिया गया है। जीवाश्मी ईंधनों में एकमात्र ऊर्जा का चरम स्रोत कौन सा है? तो वो कौन सा है? वो है सूर्य। क्या है? सूर्य है। Next, water prevention and control of pollution cess act लागू किया गया, तो इसमें से क्या होगा? इसमें से कोई भी आंसर सही नहीं है। लागू किया गया ना, था तो 1977 में राष्ट्रपति ने मंजूरी दे दी, लेकिन जब लागू हुआ वो हुआ था 1978 में, क्या कर दिया गया? लागू कर दिया गया। तो इस तरीके से ये आपका सही है। आगे चलते हैं। नदी का जल प्रदूषण मापा जाता है क्या? जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा से। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पीसीएस में भी आ चुका है और आरओ में भी। जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा से संबंधित है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन वायु प्रदूषक सर्वाधिक हानिकारक है? तो कौन सा? कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है, क्या कह रहा है? सबसे अधिक हानिकारक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये एक अत्यधिक हानिकारक वायु प्रदूषक है। ये क्या करती है? रक्त में उपस्थित जो हीमोग्लोबिन है उससे जुड़ करके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है, जिसके कारण क्या होता है कि जो रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता है वो कम हो जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना। आगे चलते हैं। भोपाल गैस त्रासदी से संबंधित यौगिक का क्या नाम था? मेथाइल आइसोसाइनाइड नाम था, मेथाइल आइसोसाइनाइड। आगे चलते हैं। नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग प्रायः कारक है। नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग प्रायः किसका कारक है? तो ये है किसका? ऊष्मीय प्रदूषण का। नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग प्रायः किसका कारक है? ऊष्मीय प्रदूषण का कारक है। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा जैव निम्नीकरण है? जैव निम्नीकरण प्लास्टिक, पॉलीथीन, पारा, रबर। तो कौन सा जैव निम्नीकारक है? तो वह रबड़। जैव निम्नीकरण है वो है रबड़। मतलब वे पदार्थ जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं जैव निम्नीकरण ये कहलाते हैं। तो जिसमें से रबड़ जो है ये क्या है? जैव निम्नीकरण है। आगे चलते हैं, कथनों पर विचार करना, कथन कारण दिया है। भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत के जनांकिकीय संक्रमण से प्रत्यक्षता संबंधित रहा है। वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में प्रायः नकारात्मक संबंध होता है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट एकदम सही है और फॉलो भी कर रहा है। कौन सा जैव डीजल पौधा है? तो कौन सा है जैव डीजल पौधा? ये आप उसमें भी पढ़ चुके हो, बायोलॉजी में भी, तो जेट्रोफा है। ठीक है, जेट्रोफा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? सतत विकास, परमाणु निशस्त्रीकरण, पेटेंट संरक्षण, कृषि संबंधी परिधान। तो किससे संबंधित है? सतत विकास से संबंधित है। किससे संबंधित है? ये सतत विकास से संबंधित है। ठीक है, एक मिनट, आगे चलते हैं। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो प्रोजेक्ट हाथी 1992 अभी पढ़े हैं, प्रोजेक्ट टाइगर 1973 पढ़ा है। वन्यजीव संरक्षण जैव विविधता अधिनियम 2002 है। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब है? पर्यावरण संरक्षण मैंने बताया था 1986, ठीक है। वन्यजीव संरक्षण जो है 1972 है। तो इस हिसाब से आपको क्रमशः लगा देना है। तो पहले 3 होगा, फिर 4 होगा, फिर 1 होगा, फिर 2 होगा। Three four one two, three four one two जहाँ पर होगा वही आपका सही हो जाएगा। तो ये ए ऑप्शन। आगे चलते हैं। प्रतिष्ठित टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पर्यावरण सुरक्षा के लिए क्या किया जाता है? टायलर पुरस्कार दिया जाता है। और 2022 का यह पुरस्कार जो है सर एंडी हेंस को दिया गया था, सर एंडी हेंस को। आगे चलते हैं। निम्नलिखित नगरों में किसमें Indian Institute of Ecology and Environment स्थित है? तो कहाँ पर? नई दिल्ली। राष्ट्रीय वनीकरण एवं पारिस्थितिक विकास बोर्ड की स्थापना भारत सरकार द्वारा कब की गई थी? तो ये कब की गई थी? 1992 में की गई थी, उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। भारत सरकार द्वारा एनजीटी की स्थापना हुई थी 2010 में हुई थी, 2010 में। ठीक है, 2010 में हुई थी, 18 अक्टूबर 2010 में। नेक्स्ट करना है, कूट मिलाना है, बताना है कौन सा सही है। वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर अभी बताया है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये क्या होगा? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बताइए फटाफट, उन्नीस सौ छियासी। और वायु प्रदूषण निवारण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी, जल प्रदूषण उन्नीस सौ चौहत्तर। ठीक है, आगे चलते हैं। रामसर कन्वेंशन किससे संबंधित है? तो वेटलैंड से संबंधित है।
रामसर कन्वेंशन जो है किससे संबंधित है? वेटलैंड यानी आर्द्र भूमि संरक्षण से ये संबंधित है। ठीक है, रामसर जो है ये ईरान में अवस्थित एक नगर है। तो यह कन्वेंशन रामसर में 2 फरवरी 1971 को हस्ताक्षरित हुआ था और 1975 में क्या हो गया था, प्रभावी हो गया था पूरी तरह से। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सा रामसर आर्द्रभूमि स्थल भारत के किसी राज्य में स्थित है? होकेरा, पॉइंट कैलिमर वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य, इसी दो में से आपको बताना है। तो ये जो पॉइंट कैलिमर है ये आपका क्या है, यहीं पर स्थित है। आगे चलते हैं, आर्द्रभूमि क्या होती है पहले ये जान लेते हैं। ठीक है, तो क्या होता है, ये जो स्थल और जलीय पारिस्थितिक प्रणाली के बीच जो संक्रमणकालीन भूमि होती है, जहाँ पर जो जल होता है वो सतह पर होता है या भूमि जो है उथले पानी से ढकी होती है, वो वेटलैंड कहलाती है। होकेरा जो वेटलैंड है एवं उलर झील केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और तसो मोरारी झील केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में अवस्थित है। ठीक है, जबकि पॉइंट कैलिमर वन्यजीव अभ्यारण्य और पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु राज्य में स्थित है। राज्य में पूछा था, बाकी वो सब यूटीज थे। नेक्स्ट, प्रायद्वीपीय भारत निम्न हिम युगों में से किस युग में हिमानीकृत हुआ था? तो किसमें हिमानीकृत हुआ था? वो था प्लिस्टोसीन हिम युग में। ठीक है, नेक्स्ट है एंड लास्ट क्वेश्चन है शायद, आ, क्या है, भारत और एशिया का प्रथम राष्ट्रीय डॉल्फिन शोध केंद्र की स्थापना गंगा नदी के तट पर किस शहर में की जा रही है? किस शहर में की जा रही है? पटना में की जा रही है। बिहार के, एक मिनट, बिहार के, बिहार के पटना में की जा रही है, गंगा नदी के तट पर की जा रही है। एक मिनट और है क्वेश्चन, खेती के लिए फसल चक्र का क्या महत्व है? तो इससे उत्पादन में वृद्धि होती है, मृदा की उर्वरकता संरक्षित, मृदा कटाव कम होता है। इस तरीके से डी ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, सही है। आगे चलते हैं, मोनोक्लाइमैक्स एकल चरम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, 2021 का क्वेश्चन है, एफ ई क्लेमेट्स ने किया था, एफ ई क्लेमेट्स ने किया था। चलिए आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। आपके सारे क्वेश्चन 2013 से लेकर के 2021 तक का सारा मैंने इसमें सॉल्व करवा दिया है, तो इसको अच्छे से देख लीजिएगा। क्वेश्चन रिपीटेड मिल जाते हैं आप लोगों को, मिल जाएंगे आप लोगों को। और ये फटाफट हो गया। अब आगे जो मतलब टेस्ट, जो आपका प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन सॉल्व होगा उसका टॉपिक होगा आर्थिक और सामाजिक विकास। इसका एक लेक्चर लाएंगे, मतलब जिसमें आपको economics से मिलेगा और economics से डेट, अपडेट डेटा के साथ लेकर के आऊँगी उसको। और दूसरा आपका क्या है, जनगणना, जो आपका जनगणना से संबंधित होगा, जनसंख्या नगरीकरण, वहाँ से एक आएगा लेक्चर। उसके बाद हम लोग कोचिंग के टेस्ट सीरीज को सॉल्व करेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। Thank you so much.